Bihar Board इंटर की परीक्षा के तीसरे दिन केमिस्ट्री का पेपर Whatsapp ग्रुप में तेजी से Viral हो रहा है। Student का दावा किया जा रहा है कि प्रश्न पत्र असली है। पटना के कुछ सेंटर्स के बाहर स्टूडेंट्स मोबाइल से Viral हो रहे इस पेपर से आंसर्स तैयार करते भी दिखाई दिए। ये पेपर फर्जी है या सही, ये तो एग्जाम खत्म होने के बाद ही बताया जा सकता है, लेकिन Whatsapp ग्रुप में इस पेपर को असली बताया जा रहा है। सेंटर के बाहर छात्रों में इस प्रश्न पत्र को लेकर काफी चर्चा हो रही है। आपको बता दें कि इसी तरह से पहले दिन गणित और दूसरे दिन फिजिक्स का पेपर भी Viral हुआ था, जिसे बोर्ड ने फर्जी बताया। हालांकि कुछ Student का दावा किया जा रहा था कि कुछ प्रश्न वही थे जो अंदर हमें मिले थे। बता दें कि पहली पाली में ही कला संकाय पूर्ववर्ती परीक्षार्थियों के लिए पुराने पैटर्न के अनुसार एमबी के तहत 50 अंकों के लिए तीन विषयों पर ऑप्शनल अंग्रेजी, उर्दू और मैथिली की परीक्षा नौ बजकर तीस मिनट से ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक का आयोजित की जाएगी। आज दूसरी पाली में कला संकाय के परीक्षार्थियों के लिए भूगोल विषय वोकेशनल कोर्स के परीक्षार्थियों के लिए फाउंडेशन कोर्स का परीक्षा आयोजित की गई। ये परीक्षा एक बज के पैंतालीस मिनट से पाँच बजे तक चलेगी। परीक्षा शुरू होने के दस मिनट पहले केंद्र पर एंट्री बंद करा दी जाएगी। Bihar Board इंटर की परीक्षा पहले दिन पहली पाली में गणित और दूसरी पाली में हिंदी की परीक्षा आयोजित की गई थी, जिसमें दोनों पालियों को मिलाकर कुल अड़सठ परीक्षार्थी निष्कासित हुए। पहले दिन Whatsapp ग्रुप में फेक प्रश्न पत्र धड़ल्ले से Viral होने लगा था। वहीं दूसरे दिन पहली पाली में फिजिक्स और दूसरी पाली में इंग्लिश की परीक्षा आयोजित की गई थी, जिसमें दोनों पालियों को मिलाकर सौ परीक्षार्थियों को निष्कासित किया गया। Bihar Board इंटर एग्जाम एक फरवरी से शुरू हो चुकी है। इसमें छह लाख छत्तीस हजार चार सौ बत्तीस छात्राएं और छह लाख इक्यासी हजार सात सौ पंचानवे छात्र सहित कुल तेरह लाख अट्ठारह हजार दो सौ सत्ताईस विद्यार्थी शामिल हैं। इस परीक्षा में शामिल होने वाले छात्राओं की संख्या छात्रों की तुलना में ज्यादा है। पटना जिले में इकतालीस हजार पाँच सौ तिरानवे छात्राएं और अड़तीस हजार अड़तालीस छात्र सहित नवासी हजार छह सौ इकतालीस परीक्षार्थी परीक्षा दे रहे हैं। पटना जिले में इस एग्जाम के कुल अस्सी एग्जाम सेंटर बनाए गए। Bihar Board की ओर से इंटर परीक्षा के लिए प्रशासन की ओर से सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। बिहार इंटर परीक्षा को लेकर बोर्ड ने कई नए नियम लागू किए हैं। इसके तहत बिहार की इंटर परीक्षा देने आए परीक्षार्थियों को जूते मोजे पहनकर परीक्षा के अंदर एंटर नहीं किया दिया जाएगा। इसके साथ ही किसी भी तरह का स्मार्ट गैजेट या पेंसिल बॉक्स, कार्डबोर्ड जैसी कोई भी चीज़ परीक्षा केंद्र के अंदर ले जाने की इजाज़त नहीं दी गई है।